हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने जा रहे हैं मैथमेटिक्स का, ज़ीरो को लेकर। आप जानते होंगे कि something divided by zero not defined होता है, लेकिन उससे आगे थोड़ा डिस्कस करेंगे कि what is the difference between one by zero and zero by zero. तो आप देख रहे होंगे बोर्ड में मैंने ऑलरेडी लिख दिया one by zero, zero by zero. इसका बेसिक डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं। मैं अगर सबसे पहले बात करूं, सिंपल सा एक क्वेश्चन दूं, जीरो डिवाइडेड बाई वन या मैं लिखूं zero divided by five, what does it mean? इससे पहले भी एक क्वेश्चन और दूं अगर मैं कि एट डिवाइडेड बाई टू, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आठ चॉकलेट्स हैं या आठ रुपए हैं और दो बच्चे हैं, तो आठ रुपए हैं और दो बच्चे हैं, तो एक एक बच्चा को कितना रुपया मिलेगा? तो आप कहेंगे चार रुपए। सिंपली हम ऐसे ही ना डिवाइड करते हैं, टू फोर ज़ा एट और रिमाइंडर हमारा क्या आया जीरो। तो चार चार रुपए एक बच्चे को मिला अगर दो बच्चे हैं और आठ रुपए हैं। उसी तरह से जीरो डिवाइडेड बाई वन का मतलब है एक बच्चा है और जीरो रुपए है, तो उस बच्चे को कितने रुपए मिलेंगे? जीरो ही मिलेगा, है ना। या आप कहें कि वन जीरो ज़ा जीरो, बहुत ही सिंपल। उसी तरह से जीरो डिवाइडेड बाई फाइव का मतलब हो गया फाइव जीरो ज़ा जीरो। इसका मतलब यह है कि जीरो रुपए आपके पास, आपके पास एक भी रुपया नहीं है और पांच बच्चे हैं और सारे बच्चों के बीच इक्वल अमाउंट बांटना है, तो सबको जीरो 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 आप दे पाएंगे। वही बात हो गई, मतलब हम जीरो रुपए बांट सकते हैं। ठीक है, बात कहना अजीब व गरीब बात है ये बात कि जीरो रुपए बांटने हैं, लेकिन अगर हमारे पास एक भी रुपया नहीं तो हम कह सकते हैं ना मैथमेटिकली कि हमारे पास जीरो रुपए और पांच बच्चे हैं तो सबको मैंने zero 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 दे दिया। ठीक है, एक बात तो ये समझ आ गई कि zero divided by one zero हुआ और zero divided divided by five zero, ये मैथमेटिकली भी बात समझ आती है, फाइव जीरो ज़ा जीरो, वन जीरो ज़ा जीरो, है ना। जो क्वोशेंट आता है डिवीजन में वो यूनिक होता है। क्या होता है? देखिए फोर यूनिक नंबर है एक, यहाँ जीरो भी एक यूनिक नंबर है, फाइव जीरो ज़ा जीरो होता है, फाइव वन ज़ा तो जीरो नहीं होगा, फाइव जीरो ज़ा ही जीरो होता है बस। तो quotient is always unique in division. अब आते हैं हम लोग वन बाई जीरो में, जहां मामला खराब होता है। पहले मैथमेटिकली समझते हैं, जीरो का टेबल में वन कभी आएगा? जीरो वन ज़ा जीरो, जीरो टू ज़ा जीरो, जीरो थ्री ज़ा जीरो। ये तो बात समझ आ गई कि मैथमेटिकली यहाँ पे हम इसको डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ जो भी आंसर आने वाला है वो होगा not defined. Defined नहीं है तो not defined है। अब इसको अगर हम समझें, कोई प्रैक्टिकल एग्जांपल देके कि एक रुपया है और बच्चे कितने हैं? जीरो। हमारे पास रुपए तो हैं बट बच्चे ही नहीं हैं, तो बांटेंगे कैसे? तो ये सिचुएशन ही डिफाइंड नहीं है। तो one divided by zero is not defined, but mathematically zero one ज़ा जीरो, जीरो टू ज़ा जीरो, जीरो थ्री ज़ा जीरो, जीरो फोर ज़ा जीरो। जैसे मैं बोलूँ कि दो पैरेलल लाइन से एक प्लेन में कब ये मीट करेगा, तो ये कभी मीट नहीं करेगा। लेकिन मैथमेटिकली ये कहा जाता है कि these lines will meet at infinity, okay. उसी तरह से जीरो के टेबल में वन कभी नहीं आएगा, लेकिन कब आएगा अगर सवाल हो तो हम कह सकते हैं कि ये डिफाइंड नहीं है, लेकिन अगर आपको आंसर देना है तो आपको बोलना पड़ेगा ये इन्फिनिटी रिजल्ट दे रहा है।
इन्फिनिटी। समझ पा रहे हैं? That is 1 divided by 0 not defined तो है, लेकिन ये कैसा नॉट डिफाइंड है? इन्फिनिटी। ओके, उसके बाद मैं अगर 0 डिवाइडेड बाई 0 की बात करूं, क्लियर हो गया आपको? तो यहां पे क्या हो रहा है कि 0 रुपए हैं, 0 बच्चे हैं, बच्चे ही नहीं तो बांटेंगे कैसे? 0 रुपए भी बांटना है तो बच्चे तो होने चाहिए। ये तो क्लियर हो गया कि यहां पे इसका जो रिजल्ट आएगा ये भी क्या आएगा, नॉट डिफाइंड। लेकिन कैसा नॉट डिफाइंड होगा ये? अब अगर इसको हम डिवाइड करें तो 0 वन ज़ा 0 होता है। अगर हम मैथमेटिकली देखें 0 वन ज़ा 0 होता है तो आंसर तो 1 आ रहा है। 0 टू ज़ा भी 0 होता है, 0 थ्री ज़ा भी 0 होता है, 0 कुछ भी जा 0 होता है, 0 0 ज़ा भी 0 होता है। लेकिन मैंने पहले ही कहा था कि जो आपका डिवीजन में जो आपका क्वोशेंट आता है दैट मस्ट बी यूनिक, और ये यूनिक नहीं होने की वजह से नॉट डिफाइंड हुआ, और ऐसे नॉट डिफाइंड को हम इनडिटर्मिनेट कहते हैं। इनडिटर्मिनेट क्या कहते हैं बच्चों? इनडिटर्मिनेट। इसी तरह से अगर मैं 0 डिवाइडेड बाय 0 को सीरी से पूछूं, देखते हैं क्या रिजल्ट देता है। 0 divided by 0,
If nothing is divided by nothing, then there's nothing to divide or divide it with, and the division never happened.
देख रहे हैं
So my answer is no.
क्या बोला, आप सुनी लिए क्या नहीं क्या कहना चाह रहा है। लेकिन जो भी हो, इस रिजल्ट को हम क्या कहते हैं, इनडिटर्मिनेट। और इनडिटर्मिनेट आप सीरी को पूछेंगे, जो आईफोन में आप एक, अ, जानते हैं ना, पूछेंगे तो वो जवाब देता है, वो इनडिटर्मिनेट रिजल्ट दे रहा है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये समझ आया होगा कि नॉट डिफाइंड की दो किस्में हो गई यहाँ पे, इन्फिनिटी और इनडिटर्मिनेट। 1 डिवाइडेड बाई 0 इन्फिनिटी दे रहा है और 0 डिवाइडेड बाई 0 इनडिटर्मिनेट दे रहा है, और दोनों ही नॉट डिफाइंड। क्लियर है? तो आई थिंक बात मेरी समझ आई होगी कि 1 बाई 0, 0 बाई 1, 0 बाई 0 ये सारे क्या रिजल्ट देते हैं। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको मजा आया होगा। मिलते हैं फिर इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.